नमस्ते प्रधानमंत्री जी, मेरा नाम सत्यम है। मैंने इस साल दिल्ली यूनिवर्सिटी में फर्स्ट ईयर में एडमिशन लिया है। हमारे स्कूल के बोर्ड एग्जाम्स के समय आपने हमसे एग्जाम्स, स्ट्रेस और एजुकेशन की बात करी थी। मेरे जैसे स्टूडेंट्स के लिए अब आपका क्या संदेश है?
वैसे तो जुलाई और अगस्त के महीने किसानों के लिए और सभी नौजवानों के लिए बहुत महत्वपूर्ण होते हैं, क्योंकि यही वक्त होता है जब कॉलेजेस का पीक सीजन होता है। सत्यम जैसे लाखों युवा स्कूल से निकल कर कॉलेजेस में जाते हैं। अगर फरवरी और मार्च एग्जाम्स, पेपर्स, आंसर्स में जाता है तो अप्रैल और मई छुट्टियों में मौज मस्ती करने के साथसाथ रिजल्ट्स, जीवन में आगे की दिशा तय करने, करियर चॉइस, इसी में खप जाता है। जुलाई वह महीना है जब युवा अपने जीवन के उस नए चरण में कदम रखते हैं जब फोकस क्वेश्चन से हटकर के कट ऑफ पर चला जाता है। छात्रों का ध्यान होम से हॉस्टल पर चला जाता है। छात्र पेरेंट्स की छाया से प्रोफेसर्स की छाया में आ जाते हैं। मुझे पूरा यकीन है कि मेरा युवा मित्र कॉलेज जीवन की शुरुआत को लेकर काफी उत्साही और खुश होंगे। पहली बार घर से बाहर जाना, गांव से बाहर जाना, एक प्रोटेक्टेड एनवायरनमेंट से बाहर निकल करके खुद को ही अपना सारथी बनना होता है। इतने सारे युवा पहली बार अपने घरों को छोड़कर अपने जीवन को एक नई दिशा देने निकल आते हैं। कई छात्रों ने अभी तक अपनेअपने कॉलेज ज्वाइन कर लिए होंगे, कुछ ज्वाइन करने वाले होंगे। आप लोगों से मैं यही कहूँगा, बी काम, एंजॉय लाइफ, जीवन में अंतर्मन का भरपूर आनंद लें। किताबों के बिना कोई चारा तो नहीं है, स्टडी तो करना पड़ता है, लेकिन नईनई चीजें खोजने की प्रवृत्ति बनी रहनी चाहिए। पुराने दोस्तों का अपना महामूल्य है, बचपन के दोस्त मूल्यवान होते हैं, लेकिन नए दोस्त चुनना, बनाना और बनाए रखना, ये अपने आप में एक बहुत बड़ी समझदारी का काम होता है। कुछ नया सीखें, जैसे नईनई स्किल्स, नईनई भाषाएं सीखें। जो युवा अपने घर छोड़कर बाहर किसी और जगह पर पढ़ने गए हैं, उन जगहों को डिस्कवर करें, वहां के बारे में जानें, वहां के लोगों को, भाषा को, संस्कृति को जानें, वहां के पर्यटन स्थल होंगे, वहां जाएं, उनके बारे में जानें। ये नई पारी प्रारंभ कर रहे सभी नौजवानों को मेरी शुभकामनाएं हैं।
अभी जब कॉलेज सीजन की बात हो रही है तो मैं न्यूज़ में देख रहा था कि कैसे मध्य प्रदेश के एक अत्यंत गरीब परिवार से जुड़े एक छात्र आशाराम चौधरी ने जीवन की मुश्किल चुनौतियों को पार करते हुए सफलता हासिल की है। उन्होंने जोधपुर एम्स की एमबीबीएस की परीक्षा में अपने पहले ही प्रयास में सफलता पाई है। उनके पिता कूड़ा बीनकर अपने परिवार का पालन पोषण करते हैं। मैं उनकी सफलता के लिए उन्हें बधाई देता हूँ। ऐसे कितने ही छात्र हैं जो गरीब परिवार से हैं और विपरीत परिस्थितियों के बावजूद अपनी मेहनत और लगन से उन्होंने कुछ ऐसा कर दिखाया है जो हम सबको प्रेरणा देता है। चाहे वो दिल्ली के प्रिंस कुमार हो, जिनके पिता डीटीसी में बस चालक है, या फिर कोलकाता के अभय गुप्ता, जिन्होंने फुटपाथ पर स्ट्रीट लाइट्स के नीचे अपनी पढ़ाई की। अहमदाबाद की बिटिया आफरीन शेख हो, जिनके पिता ऑटो रिक्शा चलाते हैं। नागपुर की बेटी खुशी हो, जिनके पिता भी स्कूल में बस ड्राइवर है, या हरियाणा के कार्तिक, जिनके पिता चौकीदार है, या झारखंड के रमेश साहू, जिनके पिता ईंट भट्ठा में मजदूरी करते हैं। खुद रमेश भी मेले में खिलौना बेचा करते थे। या फिर गुड़गांव की दिव्यांग बेटी अनुष्का पांडा, जो जन्म से ही स्पाइनल मस्कुलर एट्रोफी नामक एक आनुवंशिक बीमारी से पीड़ित है। इन सबने अपने दृढ़ संकल्प और हौसले से हर बाधा को पार कर दुनिया देखे ऐसी कामयाबी हासिल की। हम अपने आसपास देखें तो हमको ऐसे कई उदाहरण मिल जाएंगे। देश के किसी भी कोने में कोई भी अच्छी घटना मेरे मन को ऊर्जा देती है, प्रेरणा देती है। और जब इन नौजवानों की कथा आपको कह रहा हूं तो उसके साथ मुझे नीरज जी की भी वो बात याद आती है। और जिंदगी का वही तो मकसद होता है। नीरज जी ने कहा है, गीत आकाश को धरती का सुनाना है मुझे, हर अंधेरे को उजाले में बुलाना है मुझे, फूल की गंध से तलवार को सर करना है और गा गा के पहाड़ों को जगाना है मुझे।